Digital Access के to the point analysis programme में आपका स्वागत है। आज के इस प्रोग्राम के अंतर्गत हम चर्चा करेंगे सुर्खियों में रहे राफेल लड़ाकू विमानों के बारे में। तो आइए सबसे पहले चर्चा करते हैं कि ये विमान सुर्खियों में क्यों हैं। हाल ही में फ्रांस में निर्मित पाँच राफेल मल्टीरोल कॉम्बैट जेट का एक बेड़ा भारत पहुँच चुका है। राफेल जेट्स ने फ्रांस के बंदरगाह शहर बोर्डो के मैरिग्नेक एयरबेस से 7000 किलोमीटर की दूरी तय करने के बाद अंबाला के वायुसेना एयरबेस पर सफलतापूर्वक लैंड किया। भारतीय हवाई क्षेत्र में प्रवेश करने के बाद दो सुखोई 30 एमकेआई विमानों ने उनकी आगवानी की और उनके साथ उड़ते हुए अंबाला तक का सफ़र तय किया। अंबाला में ही Rafale fighter jet की पहली स्क्वाड्रन तैनात होने वाली है। ध्यातव्य है कि सत्रहवीं नंबर की इस स्क्वाड्रन को गोल्डन एरोज नाम दिया गया है। इसके अलावा राफेल विमानों की दूसरी स्क्वाड्रन पश्चिम बंगाल के हासीमारा एयरबेस में तैनात की जाएगी। गौरतलब है कि विमानों के प्रत्येक स्क्वाड्रन में 18 राफेल विमान शामिल होंगे, जिसमें से तीन डबल सीटर विमान प्रशिक्षण कार्य हेतु प्रयोग में लाए जाएँगे। फिलहाल भारत आए पाँच एयरक्राफ्ट में से तीन सिंगल सीटर एवं दो एयरक्राफ्ट डबल सीटर हैं। आइए अब हम समझते हैं राफेल रक्षा सौदे की पृष्ठभूमि के बारे में और हालिया वर्षों में यह किन वजहों से चर्चा के केंद्र में रहा है। भारत सरकार ने सितंबर 2016 में भारतीय वायुसेना के मल्टीरोल कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए फ्रांस की डसॉल्ट एविएशन कंपनी से 36 राफेल विमानों की खरीद हेतु करार किया था। इस रक्षा सौदे पर तत्कालीन रक्षा मंत्री स्वर्गीय मनोहर पारिकर ने हस्ताक्षर किए थे। भारतीय वायुसेना के अनुसार इस सौदे के अंतर्गत सभी 36 विमानों की आपूर्ति 2021 के अंत तक पूरी हो जाएगी। वायुसेना को अपना पहला राफेल विमान पिछले साल रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की फ्रांस यात्रा के दौरान सौंपा गया था। फिलहाल मिलने वाले 10 एयरक्राफ्ट में से केवल पाँच भारत आए हैं, जबकि शेष पाँच एयरक्राफ्ट फ्रांस में ही ट्रेनिंग मिशन के लिए रखे गए हैं। आइए अब हम राफेल विमान के कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों पर चर्चा करते हैं। राफेल विमान फ्रांस की डसॉल्ट एविएशन कंपनी द्वारा निर्मित एक ट्विन इंजन वाला मल्टीरोल फाइटर कॉम्बैट जेट है। अगर राफेल विमानों की क्षमता की बात की जाए तो डसॉल्ट एविएशन कंपनी के आधिकारिक वेबसाइट पर दिए गए आंकड़ों के अनुसार निम्नलिखित क्षमताएँ इसे पांचवी पीढ़ी के फाइटर विमानों की श्रेणी में विशिष्ट बनाती हैं। इस विमान की उच्चतम गति 1.8 मैक अथवा करीब 2205 किलोमीटर प्रति घंटा आंकी गई है, यानी यह विमान ध्वनि की गति से भी दोगुनी तेज गति से उड़ान भर सकता है। एक खाली राफेल विमान का वजन करीब 10 टन होता है। यह एयरक्राफ्ट करीब साढ़े नौ टन एक्सटर्नल पेलोड उठाने में सक्षम है। इसके साथ ही यह अधिकतम साढ़े चौबीस टन के भार के साथ उड़ान भर सकता है, जिसमें हथियारों के साथ ईंधन का वजन भी शामिल है।
गौरतलब है कि इस विमान में मुख्य फ्यूल टैंक के अलावे एक अतिरिक्त फ्यूल टैंक भी लगा होता है। यह विमान एक बार उड़ान भरने के बाद करीब सैंतीस सौ किलोमीटर तक का सफ़र तय कर सकता है, जो भारतीय परिदृश्य में इसे काफ़ी खास बनाती है। यह विमान पचपन सौ फीट की ऊंचाई से भी अचूक निशाना लगाने में सक्षम है। इसकी यह क्षमता इसे लद्दाख जैसे पर्वतीय क्षेत्रों में भी अत्यंत उपयोगी बनाती है। आइए अब रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण राफेल विमानों की मारक क्षमता पर चर्चा करते हैं। राफेल विमान अत्याधुनिक तकनीक के साथ साथ घातक हथियार एवं मिसाइलों से भी लैस किए गए हैं। प्रत्येक एयरक्राफ्ट में हथियारों के लिए चौदह स्टोरेज स्टेशन बनाए गए हैं। इसमें एक साथ छः मिसाइल लोड किए जा सकते हैं। भारतीय वायुसेना मुख्य रूप से चीन की चुनौतियों से निपटने हेतु चार प्रकार के घातक मिसाइलों का प्रयोग इस एयरक्राफ्ट में कर रही है। Meteor मिसाइल, यह बियॉन्ड विजुअल रेंज की श्रेणी हवा से हवा में मार करने वाली दुनिया की सबसे घातक मिसाइलें मानी जाती हैं। इस मिसाइल की रेंज करीब डेढ़ सौ किलोमीटर है। SCALP मिसाइल, यह लंबी दूरी की हवा से सतह में मार करने वाली क्रूज मिसाइल है, जिसकी मारक क्षमता लगभग 300 किलोमीटर है। HAMMER मिसाइल, यह एक एयर टू ग्राउंड मिसाइल है जो मुख्य रूप से दुर्गम पहाड़ी क्षेत्रों में काफ़ी उपयोगी सिद्ध होगी। यह फायर एंड फॉरगेट श्रेणी की मिसाइल मानी जाती है। MICA मिसाइल, यह विमान हवा से हवा में मार करने वाली MICA मिसाइलों से भी लैस किए गए हैं। हालिया वर्षों में राफेल रक्षा सौदे राजनीतिक गलियारों में भी कीमतों की वजह से अत्यंत सुर्खियों में रहा है। तो आइए राफेल विमान की कीमतों पर थोड़ी चर्चा करते हैं। अगर बात करें इसके कुल लागत की तो 36 राफेल विमानों की कुल कीमत चौंतीस सौ दो मिलियन यूरो आंकी गई है। हालाँकि भारत ने इस सौदे में करीब 710 मिलियन यूरो यानी भारतीय मुद्रा के हिसाब से करीब तिरपन सौ इकतालीस करोड़ रुपए लड़ाकू विमान के हथियारों, मिसाइलों इत्यादि पर खर्च किए हैं, जिनमें बियॉन्ड विजुअल रेंज श्रेणी की Meteor missile, Scalp cruise missile, Hammer missile and Mica जैसी मिसाइलें प्रमुख हैं। इसके अलावे इस विमान से जुड़े अन्य खर्चों में इसे भारत के जलवायु के अनुरूप बनाने में करीब 17 मिलियन यूरो का खर्च आया है, जबकि विमानों के स्पेयर पार्ट्स की लागत करीब 1800 यूरो है। साथ ही इसके परफॉर्मेंस बेस्ड लॉजिस्टिक का खर्च करीब तीन सौ तिरपन मिलियन यूरो आंका गया है। इस प्रकार एक राफेल विमान की कीमत करीब 90 मिलियन यूरो है, जो कि इंडियन करेंसी के हिसाब से करीब छह सौ तिहत्तर करोड़ रुपए होते हैं। परंतु इस विमान में लगने वाले हथियारों, तकनीकी अपग्रेडेशन, सिमुलेटर एवं ट्रेनिंग पर होने वाले खर्चों का आंकड़ा भी अगर जोड़ दें तो एक फाइटर जेट की कीमत करीब 1600 करोड़ रुपए हो जाती है। आइए अब हम समझते हैं कि राफेल विमानों की तैनाती अम्बाला एयरबेस में ही क्यों की गई है।
रक्षा विशेषज्ञों के अनुसार अंबाला एयरबेस में विमानों की तैनाती का फैसला भारतीय सुरक्षा की चिंताओं एवं रणनीतिक रूप से एक महत्वपूर्ण कदम माना जा रहा है, क्योंकि यह भारत के जंगी बेड़े की सबसे घातक सुपरसोनिक मिसाइल ब्रह्मोस की स्क्वाड्रन भी यहीं पर तैनात है। साथ ही चीन एवं पाकिस्तान की सरहदें करीब होने की वजह से यह हमारे सुरक्षा तंत्र को मजबूती प्रदान करता है। तो आज के इस एनालिसिस प्रोग्राम में बस इतना ही। आशा करते हैं आपको हमारा यह प्रोग्राम पसंद आया होगा। हमें सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।